है वो देश के लिए क्या कर सकता है।
हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम फिर से बात करने वाले हैं शाहरुख खान की मच अवेटेड मूवी pathaan के बारे में। यह दोस्तों बता दें, pathaan फिल्म को रिलीज हुए आज 9 दिन कंप्लीट हो चुका है और इस फिल्म ने अब तक कितनी कमाई कर ली है आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। साथ ही साथ दोस्तों बतला दें, जितने भी बाइकआउट करने वाले गैंग थे उन सभी का बोलती बंद कर दिया pathaan फिल्म ने, क्योंकि इस फिल्म ने ताबड़तोड़ कमाई करके ये साबित कर दिया है कि शाहरुख खान के फैन फॉलोअर जो है काफ़ी ज़्यादा और काफ़ी मजबूत है, क्योंकि इस फिल्म ने अब तक कई सारे रिकॉर्ड अपने नाम कर लिए है। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम जानेंगे pathaan फिल्म ने अब तक कितनी कमाई कर लिया है 9 दिनों में। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आपने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि हमारी हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आसानी से चला जाए। तो चलिए दोस्तों अब हम यहाँ से बात कर लेते हैं pathaan movie की टोटल 9 दिनों की box office collection के बारे में।
दोस्तों सबसे पहले आपको बतला दें, pathaan फिल्म को 25 जनवरी 2023 को रिलीज किया गया था। वहीं पे दोस्तों इस फिल्म की स्क्रीन के बारे में हम बात कर ले तो इस फिल्म को 8000 स्क्रीन पे रिलीज किया गया है। वहीं पे दोस्तों फिल्म को 6000 स्क्रीन पे हिंदी भाषा में सिर्फ रिलीज किया गया है, बाकी अन्य लैंग्वेज में फिल्म को रिलीज किया गया है। लेकिन दोस्तों pathaan movie की बजट के बारे में हम बात करें तो 250 करोड़ के बजट में फिल्म को बनाया गया था। वहीं पे दोस्तों फिल्म में नजर आने वाले मुख्य स्टार कास्ट के बारे में हम बात करें तो दोस्तों फिल्म में शाहरुख खान के साथ कई सारे मल्टी स्टार कास्ट फिल्म में नजर आए हुए हैं। दोस्तों फिल्म के अंदर आपको दीपिका पादुकोण, जॉन अब्राहम और सलमान खान का कैमियो भी देखने को मिलता है। इसी के साथ दोस्तों मूवी को रिलीज करने से पहले बाइकआउट करने वाले गैंग ने फिल्म को बहुत ही ज़्यादा बाइकआउट किया, लेकिन इस फिल्म का कुछ भी नहीं बिगाड़ पाया। इसी के साथ दोस्तों फिल्म की पहले दिन की box office collection के बारे में हम बात करें तो दोस्तों इस फिल्म ने अपने नाम रिकॉर्ड बनाते हुए और 100 फिल्मों का रिकॉर्ड तोड़ते हुए इंडियन सिनेमा की बॉक्स ऑफिस पे सिर्फ हिंदी भाषा में 55 करोड़ रुपए से अधिक की कमाई किया। इसी के साथ दोस्तों तेलुगु और तमिल वर्जन के बारे में हम बात करें तो 3 करोड़ रुपए से अधिक की कमाई किया। इसी के साथ दोस्तों इस फिल्म ने इंडिया में सिर्फ 57 करोड़ रुपए से अधिक की कमाई किया। और दोस्तों वहीं पे इस फिल्म की ओवरसीज कलेक्शन के बारे में हम बात करें तो दोस्तों ओवरसीज में फिल्म ने बहुत ही अच्छा प्रदर्शन किया और दोस्तों इस फिल्म ने ओवरसीज में 49 करोड़ रुपए से अधिक की कमाई किया। और दोस्तों वहीं पे इस फिल्म की टोटल वर्ल्ड वाइड कलेक्शन के बारे में हम बात करें तो दोस्तों फिल्म ने पहले दिन ही 106 करोड़ रुपए से अधिक की कमाई करके अपने सारे हेटर्स और बाइकआउट करने वाले गैंग की बोलती बंद कर दी। इसके बाद दोस्तों फिल्म की टोटल एक हफ्ते के कलेक्शन के बारे में हम बात करें तो दोस्तों फिल्म ने इंडिया में 7 दिनों के भीतर 318 करोड़ रुपए से अधिक की कमाई किया। इसी के साथ दोस्तों फिल्म की ओवरसीज कलेक्शन के बारे में हम बात करें तो फिल्म ने ओवरसीज में भी 300 करोड़ रुपए से अधिक की कमाई किया। और दोस्तों टोटल एक हफ्ते के कलेक्शन के बारे में हम बात करें तो फिल्म ने टोटल वर्ल्ड वाइड कलेक्शन को मिला के 634 करोड़ से अधिक की कमाई किया। और दोस्तों pathaan फिल्म 8 दिनों के भीतर ही 600 करोड़ क्लब में शामिल हो गया।
इसी के बाद दोस्तों फिल्म को रिलीज हुए आज 9 दिन कंप्लीट हो चुका है और आज की box office collection के बारे में हम बात करें तो दोस्तों एक रिपोर्टर से पता चला है कि ये फिल्म आज के दिन भी 18 करोड़ रुपए से अधिक की कमाई करेगा। वहीं पे दोस्तों इस फिल्म की ओवरसीज कलेक्शन के बारे में हम बात करें तो ओवरसीज में फिल्म जो है 13 करोड़ रुपए से अधिक की कमाई कर लेगा। इसी तरह दोस्तों ये फिल्म आज के दिन भी वर्ल्ड वाइड कलेक्शन को मिला के 33 करोड़ रुपए से अधिक की कमाई कर लेगा और फिल्म 9 दिनों के भीतर ही इंडियन सिनेमा की बॉक्स ऑफिस पे 369 करोड़ कमाई करने वाली फिल्म बन जाएगी। लेकिन दोस्तों इस फिल्म की टोटल 9 दिनों के कलेक्शन को मिला के हम बात करें तो ये फिल्म 704 करोड़ से अधिक की कमाई कर लेगा। और दोस्तों ये फिल्म ब्लॉकबस्टर तो हो चुकी है, लेकिन क्या ये फिल्म KGF chapter 2 और RRR movie का रिकॉर्ड तोड़ पाएगा या नहीं, आप मुझे नीचे comment करके जरूर बतलाइएगा।